छत पे पहले आते थे जब मेरी प्रेगनेंसी थी, आरोही थी, उस टाइम पे राजवीर जी और मैं आते थे शाम को घूमने के लिए, बहुत अच्छा लगता था तब। फिर तुम छत पे आते ही नहीं है, आज मैं आई हूँ काफ़ी टाइम बाद। मुझे लगता है अकेले क्या पागलों की तरफ फिरते रहो, क्या करें। कोई नहीं। क्या करोगी आप इसका?
फ्रेंड्स, सपना ने एक बहुत ही चौंकाने वाली बात रखी है अपने सामने। वैसे तो सपना हर टाइम कुछ बोलती नहीं है ना, फालतू बातें करती है, कोई कुछ भी उनको बोले बट वो कभी भी किसी के गलत का हेट जो है रिप्लाई नहीं करती है। बट कभी-कभी ऐसा रहता है जब सब्र का बांध टूट जाता है तब वो बोल देती हैं। और अभी एक फ़िलहाल एक वीडियो आया जिसमें सपना ने ये कहा, सपना हुआ यूँ कि अंशु नीचे पढ़ाई कर रही थी और बच्चे सब ऐसे रो रहे थे और बड़ी जो आरू है वो अपनी दादा दादी के साथ बिज़ी थी, सपना अकेली थी। तो सपना छत पे आई, छत पे आने के बाद सपना अपनी छोटी बेटी आरोही के साथ खेलने लग गई। खेलते खेलते उनको कुछ पुरानी बातें याद आ गई कि जब वो प्रेगनेंसी के टाइम rajveerchoudhary के साथ छत पे आया करती थी और छत पे घुमा करती थी, वो जो पल था वो एक पल बहुत अच्छा लगता था। पर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसा होता है कि जो एक टाइम पे जो पल हमें सुकून देता है, जो हमारे सबसे हंसी खुशी के पल होते हैं, ऐसे वक्त यही टाइम कभी बुरे वक्त में नासूर बन के चुभते हैं। वही सपना ने कहा कि ये जो पल था ये मुझे कभी सुकून दिया करता था, तब मुझे खुशी हुआ करती थी छत पे आके, पर अब मैं सोचती हूँ क्या करूँ, मैं छत पे पागलों की तरह क्या बैठी रहूँ, मुझे वही वही चीज़ें दिखता है हर वक्त कि छत पे आके वही सब पुरानी यादें याद आती है। पर फ्रेंड्स कुछ कह नहीं सकते।